हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है आज की इस video में। दोस्तों, आज की video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप redmi note 7 pro में kisi app ko hide करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस video को।
Here we go.
दोस्तों, जैसे हम आरोग्य सेतु और चेस इन दोनों ऐप्स को हाइड करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको सिक्योरिटी इस, इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर ऐप लॉक इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अलग से पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं जो कि आप अपनी होम स्क्रीन को ओपन करने के लिए करते हैं, उससे अलग पैटर्न आप यहाँ बना सकते हैं। जब आप नया पैटर्न बना लेंगे तो उसके बाद आपको एक हिडन ऐप्स इस पर क्लिक करना है और जितने भी इंस्टॉल्ड ऐप हैं आपके स्मार्टफोन में वो यहाँ पर शो होने लगेंगे। आप जिसे भी हाइड करना चाहते हैं उसके सामने टिक कर दीजिए। जैसे मैं अभी आरोग्य सेतु और चेस को हाइड करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर टिक कर दिया है। और अब जैसे ही बैक आएंगे होम स्क्रीन पर आप, तो यहाँ पर देखेंगे कि वे दोनों ऐप्स यहाँ से हाइड हो चुके हैं। तो दोस्तों, यदि आप उन्हें देखना चाहते हैं तो आप यदि एम आई अकाउंट बना लेते हैं आप, तो आप अपनी स्क्रीन पर डबल फिंगर से टच करके उन्हें डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, या फिर आप अपने क्रोम ब्राउज़र या गूगल पर पर जैसे ही सर्च करते हैं तो आप अपने जो हिडन ऐप्स को तो आप अपने हिडन ऐप्स को यहाँ पर देख सकते हैं। यदि आप अपने गूगल ब्राउज़र से कोई भी हाइड ऐप को ओपन करके देख लेते हैं तो आपकी रिसेंट एक्टिविटी में शामिल हो जाता है, तो इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा। दोस्तों, यदि आप हाइड हुए ऐप को अनहाइड करना चाहते हैं तो आप फिर सिक्योरिटी में जाएंगे, उसके बाद ऐप लॉक पर क्लिक करेंगे और आपने जो अलग से पैटर्न जो चुना है वो चूज़ करेंगे या फिंगरप्रिंट लगाएंगे। उसके बाद हिडन ऐप्स में जाएंगे और उन ऐप के सामने की जो नीली बटन है उसे ऑफ़ कर देंगे और इस प्रकार जैसे ही आप वापस आएंगे तो वे ऐप जो हाइड थे वो अनहाइड हो जाएंगे। दोस्तों, ये video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि आप चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पे मिल जाए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।